आज मैंने देखी किल मूवी जिसको बहुत ही अच्छी तरीके से मार्केट किया जा रहा था बताया जा रहा था कि एक खतरनाक एक्शन मूवी होने वाली है एंड ये पिचर को आर रेटिंग मिली है मतलब इसमें बहुत ज़्यादा ब्रूटल सीन तुमको देखने को मिलेंगे साथी में मार्काट होगी और बहुत सारा खुन बहेगा और एक R-rated मूवी के लिए में excited था और साथी में जिस हिसाब से इसका promotion चल रहा था भाई तो promotion में जो जो बाते बोली जा रही थी या जिस तरीके से इस picture को मार्केट किया जा रहा था मुझे लगा भाई कि picture में कुछ तो दम होगा और फिर इसका trailer drop होता है ट्रेलर मुझे अच्छा लगा था मतलब उम्मीदे जगा देता है picture देखने के लिए फिर उसके बाद इस film को लेके एक news आती है मार्केट में कि जॉन विक के जो producer है वो इस picture का remake बनाने वाले है English में अब तुम यह सोच रहे होंगे कि बाई picture तो release होई नहीं तो इसका remake कैसे बन रहा है अब इसका simple जवाब यह है कि 2023 में Toronto Film Festival में इस film को दिखाया गया था जहां पे second runner-up रही थी और उसके बाद इन्होंने 2024 में फिल्म release होने से पहले भी किसी film festival में इस picture को दिखाया है अब बढ़ते हैं पिचर के story के तरफ लेकिन उससे पहले अगर तुमको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो भाई चानल को सस्क्राइब कर देना अब देखो भाई पिचर को story तो है जैसी सोची थी वेसी ही है अब story कैसी है वो मैं तुमको आगे बताऊंगा पहले जान wonder रा ठोर जो की अभी-भी किसी mission से वापस लोटा है और उससे पता चलता है कि उसकी girlfriend उससे बहुत बार call कर चुकी है लेकिन वो call पिक नहीं कर पाया और जब वो messages पढ़ता है तो उससे पता चलता है कि उसकी girlfriend की कल सगाई होने वाली है तो भाई अब hero तो girlfriend की सगाई रोकन से वो भी अपने family के साथ एंड उसी train में ये दोनों commander चर जाते बस इनकी बोगिया अलग-अलग होती है फिर उसके बाद commander राठोर जो है वो अपनी girlfriend से मिलता है एंड बहुत सारी यसी romantic सी बाते होती है एंड फिर वो उसे train के toilet में प्रपोस करता है शादी के लिए जिसने मतलब इस से बहतरीन प्रपोस तो कई हो ही नहीं सकता एंड हमारे रेलवेस के toilet इतने ज्यादा साफ होते है कि तुम महां पर जाके इतने सारी गुपतकू कर सको और वो छोड़ो कमोट पे बैठके कोन भाई प्रपोस करता है लेकिन इस hero ने किया है अब इस प्रपोस के बा सब लोगों के mobile device जो है उनमें से network गायब हो चुका है मतलब अब train के अंदर जो कोई भी लोग बैठे हुए है उनके mobile में network नहीं है एनेक तरीके से कहे लोग की train hijack हो चुकी है और यह बहुत बुरी तरीके से लोगों को मारते है और यह लुटे रहे तो कम लगे मुझे fighter ज यह अकेला ही था जो commander का सामना कर पा रहा था बाकी के सब तो एक एक शौट में चटक गए या उन्हें अजीब अजीब तरीके से काट पीट के मार डालने के लिए रखा गया था जिससे picture को R rating मिल जाए picture का सबसे ज़्यादा money shot जो है वो है इसका action वो भी brutal वाला action जो कि तुमको इसके second half में बहुत अच्छे से देखने को मिल जाता है मतलब बहुत खतरनाक level की markart होने वाली है first half में इसका level थोड़ा कम होता है इन second half में और जादा बढ़ जाता है जो कि मैं कह सकता हूग इसका जो brutal action था वो अच्छा था लेकिन बहुत ज्यादा अच्छा नहीं था एक R rated movie का एक basic समझ सकते हो तुम लोग परजीस हिसाब से इन लोगों ने किया वो अच्छा था पू टीवी शो में मैंने ये सेम एपिसोड देखा है बस उसी स्टोरी को उठा के इन्होंने फिल्म में ढाल दिया है थोड़ा हाई लेवल का action ढाल के बस और कुछ भी ने बाकि ओर ओर ओल इस फिल्म के बारे में इतना कहना चाहूंगा कि वन टाइम वाच है अगर तुम देख अगर तुमको वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कर देना चानल को सस्क्राइब मिलते आपन अगले वीडियो में